शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर फोर्टीन या आपकी सिक्स क्लास की इंग्लिश की worksheet है। डेट डाल लेंगे, लेबल कर लेंगे अच्छे से, अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम, सब कुछ आप लोग लिख लेंगे। अब यहाँ क्या लिखा है, read the telephonic talk between two friends twist. ठीक है, अब ये देखिए दो दोस्तों के बीच में फ़ोन पे क्या बातें हो रही हैं वो आपको बताया गया है। देखिए Meena, good evening Reena, how are you, यानी मीना ने अपनी दोस्त रीना को कॉल करा और पूछा कैसी हो तुम। Reena, I am fine. Meena, why did you can't, why did you not come to the school today, यानी तुम आज स्कूल क्यों नहीं आई अगर तुम ठीक हो तो। Reena, I am helping my mother in cleaning and decorating of my house for Deepavali, so I did not come to school. यानी मैं अपनी मम्मा की मदद कर रही हूँ घर को साफ़ करने में और सजाने में दीपावली के लिए, इसी वजह से मैं स्कूल नहीं आ पाई। मीना, वेरी गुड रीना, यानी कि तुम तो बहुत अच्छा काम कर रही हो, वेरी गुड। ठीक है, उसके बाद क्या लिखा रीना, थैंक यू डियर, यानी कि शुक्रिया, तुम बहुत अच्छी हो। I have written an application, मैं एक एप्लीकेशन लिख देती हूँ। Will you please give me give my leave application to our class teacher, यानी कि मैं तुमको एप्लीकेशन लिख के दे देती हूँ, क्या तुम अपनी हमारी क्लास टीचर जो मैम है या सर हैं जो भी, क्या तुम उनको ये एप्लीकेशन पहुँचा दोगी। Meena, yes I will give, हाँ बिल्कुल मैं दे दूँगी। ठीक है, तो अब ये दो दोस्तों के बीच में बात हुई। अब यहाँ लिखा है suppose you have an urgent piece of work at home, यानी मान लीजिए अगर आपको अपने घर में कोई अर्जेंट काम आ जाए and you need to be on leave, और आपको लीव पे जाना पड़े, how will you inform your school, यानी आप अपने स्कूल को कैसे इन्फॉर्म करेंगे। तो यहाँ लिखा है given below is the format of an application, यहाँ पे आपको नीचे जो एप्लीकेशन, ये नीचे जो दिया गया है ये एक एप्लीकेशन का फॉर्मेट है। Fill in the blanks below and write an application, और इसको फिल कीजिए और एक एप्लीकेशन को लिखिए। यहाँ क्या लिखा है, write to the prince application to the principal of your school asking for two days leave, यानी अब आप अपने टीचर को, स्कूल के प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखें कि आपको दो दिन की छुट्टी चाहिए, प्रिंसिपल, द प्रिंसिपल. ठीक है, इसके बाद आपको अपने स्कूल का नाम और अपने स्कूल का एड्रेस लिखना है, वो मैं अभी आपको दिखा दूंगी, पहले आप इससे समझ लीजिए, नहीं तो ये ब्लर हो जाता है फिर आपके समझ में नहीं आता। ठीक है, यहाँ दिल्ली, क्योंकि हम लोग सब दिल्ली में रहते हैं तो आप दिल्ली लिख लेंगे। इसके अलावा यहाँ पे आप डेट डाल देंगे जिस दिन आपने एप्लीकेशन दी है उस दिन की। ठीक है, उसके बाद सब्जेक्ट लिखते हैं। सब्जेक्ट इसलिए लिखते हैं बेटा क्योंकि पूरा ये सब पढ़ने के लिए टीचर्स के पास या बड़े ऑफिसर्स के पास टाइम नहीं होता है, तो वो सब्जेक्ट पढ़ के ही समझ जाते हैं कि बच्चा क्या चाह रहा है। यानी आप जो इस पूरे एप्लीकेशन में लिखेंगे उसको एक लाइन में समराइज्ड करके लिखा जाता है। ठीक है, leave for application for urgent work, यानी ये जो लीव दी गई है ये एप्लीकेशन किस लिए है, अर्जेंट वर्क के लिए है। रिस्पेक्टेड सर और मैम, अगर आपके टीचर है, क्लास टीचर सर है तो आप सर लिख देंगे, अगर आपकी क्लास टीचर मैम है तो आप मैम लिख देंगे। लिखेंगे विद ड्यू रिस्पेक्ट, यानी पूरी इज्जत के साथ, this is to inform you, मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहती हूँ that I am a student of class. फिर आपको यहाँ लिखना है अपने क्लास का कि आप सिक्स क्लास के स्टूडेंट हैं। ठीक है, I have an urgent piece of work at home, मुझे एक ज़रूरी काम आ गया है अपने घर में। काइंडली ग्रांट मी, फिर यहाँ क्या आ जाएगा लीव फॉर, अब जितने दिन के लिए चाहिए वो यहाँ लिखेंगे, तो ऊपर टू डेज़ बोला गया है तो आप लोग टू लिख देंगे, T W O two days. अब किससे कितने दिन तक चाहिए तो दोनों की तारीख लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे थैंकिंग यू यानी शुक्रिया आपका मुझे छुट्टी देने के लिए। उसके बाद योर ओबीडेंटली यानी आपका फर्मा बरदार शागिर्द या आपके आज्ञाकारी शिष्य। फिर यहाँ अपना नाम और अपनी क्लास का नाम आप लोग लिख लेंगे, जो भी आपकी क्लास है सिक्स सेवन एट, ठीक है। चलिए तो अब एक काम करते हैं, आंसर शीट को देख के वीडियो को फिनिश करेंगे। तो देखिए अब आप यहाँ पे अपना स्कूल लिख लेंगे, एड्रेस लिख लेंगे, फिर यहाँ पे आज की डेट डालेंगे। इसके अलावा अपना क्लास यहाँ लिखेंगे लीव, यहाँ टू डेज़ के लिए चाहिए, जो दिन के लिए चाहिए वो दोनों दिनों के डेट लिखेंगे। उसके बाद यहाँ अपना नाम और अपनी क्लास लिख लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे मैं अपने चैनल का नाम लिख देती हूँ सनराइज़, ठीक है। और उसके अलावा क्लास, क्योंकि मैं सिक्स की वीडियो बना रही हूँ तो मैं यहाँ लिख देती हूँ सिक्स क्लास सिक्स सी। मेरा जब मैं पढ़ती थी तो मेरा सेक्शन सी था इंग्लिश मीडियम का, ठीक है, तो इसलिए मैं यहाँ पे अपना सिक्स सी डाल देती हूँ, तो आप भी डाल देंगे जो भी आपका सेक्शन होगा। ओके, चलिए तो आज की वर्कशीट को यहाँ खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.